हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट welcome. आज आप मेरे साथ राजपूती पोशाक की कुर्ती की कटिंग देखने वाले हैं, वो भी सिर्फ तीन मिनट में। तो कुर्ती का नाप मैंने लिख रखा है, तीन चीज़ें चाहिए, लंबाई, सीना और कंधा। तो लंबाई हमें बनानी है साढ़े सत्ताईस, सीना छत्तीस और शोल्डर जो है वो है चौदह इंच। तो इससे हमें कटिंग करनी है और ये फैब्रिक जो है वो है दो मीटर, जिसमें कुर्ती और कांचली दोनों बनेंगे। तो सबसे पहले अगर आपके पास फ्रंट में कोई डिज़ाइन बनी है तो उसके अकॉर्डिंग इस कपड़े को हमें चार फोल्ड करना है। अब देखिए लंबाई है हमारी साढ़े सत्ताईस इंच, तो जितनी भी आपकी लंबाई हो वो कि वो आपको लेना है, क्योंकि जितना मार्जिन सिलाई में जाएगा उतनी की उतनी वापस मगजी आ जाएगी। यानी कि ये ले लिया हमने साढ़े सत्ताईस इंच। सेकंड चीज़ थी हमारी शोल्डर, तो शोल्डर थे हमारे चौदह और सीना थर्टी सिक्स, तो चौदह का हाफ हो जाता है सात इंच और हम इसमें मार्जिन ऐड कर रहे हैं सिर्फ पाव इंच। आर्म होल के लिए आठ इंच लेना है हमें। आप चाहें तो इस तरह से इसमें डब्बा बना सकते हैं। अब देखिए हमारा चेस्ट है थर्टी सिक्स का वन फोर्थ नौ इंच और एक से सवा इंच के बीच में यहाँ पर हमें रखना है मार्जिन। और जितनी चाक हमारी खुली रखनी है वो होगी यहाँ से नौ इंच पर, नौ साढ़े नौ इंच के बीच में। और यहाँ पर हमें कटिंग देनी है आधा इंच की, ताकि जब मगजी लगे तो वो निकले नहीं। और उसके बाद जैसे ये है हमारा सीधा, आप चाहें सीधा रखें और अगर आप चाहें तो आधा इंच का शेप यहाँ पर कमर पर दे सकते हैं। तो ये हमारी कुर्ती हो जाएगी। तो इसको हमें खोलना है और ये जो बैक पार्ट है उस पर एक कट का निशान लगाकर इसको हमें अलग कर लेना है। अब आगे हिस्से को हमने वापस से फोल्ड किया है और यहाँ पर हमें करनी है कुर्ती के गले की कटिंग। तो ये गले की कटिंग हम लेंगे लंबाई में साढ़े नौ इंच, ये चेस्ट के अकॉर्डिंग है, और यहाँ से साढ़े चार इंच का एक डब्बा बनाना है। अब देखिए नीचे यहाँ जो डब्बा बनाया है वहाँ पर तीन इंच पर एक निशान और ऊपर शोल्डर की तरफ दो इंच पर एक निशान। अब इन दोनों निशानों को हमें मिला लेना है और ये देनी है नीचे वाले हिस्से पर गोलाई।
और आर्म होल पर आधा इंच जैसे ब्लाउज में देते हैं वैसे हमें डीप कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें। आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। Thanks for watching.